स्वागत है आपका कुरुक्षेत्र में। मैं हूं आपके साथ विवेक शांडिल्य। कुरुक्षेत्र में आज मुद्दा दिल्ली से है। arvind kejriwal ने जिस मंत्री के लिए पद्म विभूषण की मांग की, सत्येंद्र जैन, वो जेल में है। जिन्हें उन्होंने भारत रत्न का हकदार बताया, मनीष सिसोदिया, उन्हें सीबीआई और ईडी कभी भी गिरफ्तार कर सकती है। आज एक तीसरे मंत्री कैलाश गहलोत भी घोटाले में फंस गए हैं। यह बात और है कि kejriwal ने अब तक उनके लिए किसी तरह के पुरस्कार की मांग नहीं की है। यानी पहले हवाला, फिर प्याले वाला, फिर स्कूल वाला और अब बस वाला घोटाला सामने आया है। मामला DTC की एक हजार बसें खरीदने और उनकी मेंटेनेंस से जुड़ा हुआ है। दिल्ली के चीफ सेक्रेटरी ने मामले में एलजी को CBI जांच का प्रस्ताव दिया, जिसके बाद एलजी वीके सक्सेना ने बस घोटाले की CBI जांच के लिए गृह मंत्रालय से सिफारिश कर दी। इस मामले को लेकर बीजेपी और आम आदमी पार्टी अब आमने सामने है। बीजेपी ने kejriwal पर कई गंभीर आरोप लगाए। बीजेपी ने कहा कि जब शराब घोटाले में सवाल उठे तो kejriwal सरकार ने नीति बदल दी। वैसे बस घोटाले में चोरी पकड़ी गई तो टेंडर रद्द कर दिया। आम आदमी पार्टी ने आरोपों का बचाव किया और बीजेपी पर ही सवाल दाग दिए। आम आदमी पार्टी ने कहा कि जब बसें खरीदी ही नहीं गई तो घोटाला कैसा। आपको सुनाते हैं पहले कैसे बीजेपी ने arvind kejriwal पर आज डायरेक्ट अटैक किया।
ऐसा निविदा बनाओ कि जो हमारे चहेते मित्र हैं, जो गुलाबी गड्डियां arvind kejriwal की तिजोरी में वापस दे सके जनता के रुपए की, उन्हीं को टेंडर मिले। पहली बार देखा गया ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर कैलाश गहलोत, इनको बोर्ड का चेयरमैन बना दिया, जो एक अधिकारी होता था। अब पूछा जाएगा ये क्यों हुआ? सुविधा के लिए होता है ये। अगर arvind kejriwal का मंत्री रहेगा तो कानून को ताक पे रखते हुए जैसा arvind kejriwal बताएंगे वैसी ही शर्तें रखी जाएंगी निविदा में, वही व्यक्ति का चयन होगा, उसके बाद वसूली होगी, रुपया घूम के arvind kejriwal की तिजोरी में आ जाएगा।
इस आरोप पर आम आदमी पार्टी बेहद तल्ख है। आम आदमी पार्टी ने बीजेपी पर पलटवार किया। आम आदमी पार्टी ने कहा कि जब टेंडर हुआ ही नहीं, बसें खरीदी ही नहीं गई, तो फिर भ्रष्टाचार कैसे हो गया? ये भी सुनिए।
कि आज एलजी साहब ने एक ऐसे मुद्दे पे जांच का आदेश दे दिया जिस पे कई बार जांच के आदेश हो चुके हैं। एक ऐसे मुद्दे पे जांच का आदेश दे दिया कि बसों की खरीद फरोख्त में, खरीद में भ्रष्टाचार हुआ जब बसें खरीदी ही नहीं गई। अगर बस खरीदी नहीं गई, अगर टेंडर हुआ नहीं, तो कोई भारतीय जनता पार्टी का प्रवक्ता, कोई भारतीय जनता पार्टी का मंत्री, कोई भारतीय जनता पार्टी की जांच एजेंसियां मुझे बता दें कि अगर कोई बस खरीदी ही नहीं गई तो उसमें भ्रष्टाचार कैसे हो सकता?
तो आतिशी पूछ रहे कि सौदा हुआ नहीं तो गड़बड़ झाले का सवाल नहीं। कुरुक्षेत्र में आज का सवाल है, दिल्ली में नया घोटाला या चुनावी शिगुफा? घोटाले के आरोपों पर आखिर arvind kejriwal चुप क्यों हैं? चहेती बस कंपनियों को टेंडर से आप का कितना फायदा? राशन शराब बस स्कूल के बाद आप के कितने घोटाले? गुजरात चुनाव से पहले घोटालों की फाइल्स सच या सियासत? बात करने के लिए दो खास मेहमान हमारे साथ मौजूद हैं। Manoj Tiwari जी, सांसद बीजेपी के, बीजेपी के प्रवक्ता भी, आपका स्वागत है। आतिशी हमारे साथ जुड़ रही हैं, प्रवक्ता हैं आम आदमी पार्टी की, आपका भी स्वागत है। Manoj Tiwari जी कहते पहले प्याला फिर हवाला और अब ये बस वाला, ये आरोप आप लगा रहे हैं, ये बस वाला घोटाला क्या है?
देखिए, अभी अभी आतिशी जी ने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात कही कि जब टेंडर हुआ ही नहीं।
जी।
अब आतिशी जी अब तो सामने हैं भी, आज बात करेंगी। मैं इसी लाइन पे पूछना चाहता हूं कि आप कह रही हैं कि टेंडर हुआ ही नहीं, तो फिर दो ग्यारह छः दो हजार इक्कीस को उसको रोका क्यों गया? हमारे पास जो पेपर है उसमें दिल्ली की सरकार ने, arvind kejriwal जी की सरकार ने ग्यारह छः दो हजार इक्कीस को ये इस टेंडर को रोका। अगर आपने रोका तो फिर तो ये लाइन झूठ हो जाती है ना कि टेंडर हुआ ही नहीं। टेंडर हुआ, दो छः दो हजार इक्कीस को वर्क ऑर्डर हुआ। ऐसी अब इसको तो बिल्कुल मिसमैच है। और दूसरी बात मैं एक और ऐड करना चाहता हूं। देखिए, ये भ्रष्टाचार की जांच पर arvind kejriwal जी की टीम इतना परेशान क्यों हो जाती है? भाई आप तो कहते ही थे कि अगर भ्रष्टाचार है तो वीडियो दे दो, हम उसकी जांच कराएंगे और जांच कराएंगे तब तक सजा करेंगे, जो दोषी आरोपी होगा उसको भी, दोषी को तो क्या करेंगे बात की बात है। लेकिन उसी भ्रष्टाचार की जांच पर आज आम आदमी पार्टी बौखला जा रही है। मेरा माने अगर सच बोला जाए तो बयान बदलने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, लेकिन लगातार बयान बदल रहे हैं। मैं आज आतिशी जी से ये जानना चाहूंगा, मैं पहली बार उनके साथ किसी डिबेट में बैठा हूं, मैं ये जरूर जानना चाहता हूं कि आज आपने बोला कि वर्क ही ऑर्डर नहीं हुआ, टेंडर नहीं हुआ, ये शब्द है, तो फिर वो टेंडर रुका क्यों?
जी,
अगर इस बात का जवाब दिया जाएगा तो इस बात को ध्यान में रखते आज जवाब देना पड़ेगा कि क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी भी अपने आप में एक बड़ा अपराध है। चार लोग मिलकर के प्लानिंग कर रहे हैं कि हमने ये ये हम ये करेंगे, तुम यहां से ये लोना, फिर तुम मुझे पीछे से इतना कमीशन कैश में देना, और ये सब कुछ कई कई यहां के घोटालों में ये बात स्टिंग से भी आ चुकी है। तो इस बात का जवाब आज आतिशी से हम जानना चाहते हैं और मैं समझता हूं, मैं तो अपनी तरफ से इस जांच का, भ्रष्टाचार की जांच का स्वागत करता हूं।
ठीक है। आतिशी जी, आप कह रहे हैं टेंडर हुआ ही नहीं तो जांच कैसा? मनोज जी कह रहे हैं कि टेंडर हुआ, इक्कीस छह दो हजार इक्कीस को इसे रद्द किया गया। अगर वर्क ऑर्डर वर्क परमिट नहीं निकाला गया तो फिर इसे रद्द क्यों किया गया? क्योंकि ये एक बड़े साजिश की ओर इशारा करता है और इसमें कॉन्स्पिरेसी की बू आती है कि एक भ्रष्टाचार की तरफ ले जाने की कोशिश थी। आतिशी।
देखिए, सबसे पहले तो मैं Manoj Tiwari जी को कहना चाहूंगी, आपने जितनी जांच करवानी है आप करवा लीजिए। आपने CBI से जांच करवानी है, आपने ED से जांच करानी है, आपने पुलिस से जांच करानी है, आपने ACB से जांच करानी है, आपने LG साहब से जांच करानी है, आपने बसों की करवानी है, स्कूलों की करवानी है, मोहल्ला क्लिनिक की करवानी है, सड़कों की करानी है, फ्लाईओवर की करवानी है, दवाइयों की करवानी है, आपने जिस भी सरकारी विभाग की जांच करवानी है आप करवा लीजिए। आप पिछले सात साल से डेढ़ सौ से ज्यादा केस आम आदमी पार्टी की सरकार, हमारे मंत्रियों, हमारे विधायकों के खिलाफ कर चुके हैं। सात साल में आप एक पैसे का भ्रष्टाचार नहीं ढूंढ पाए। मैं आज इस शो पे दावे के साथ कह रही हूं, आप सात जन्म तक इन्वेस्टिगेशन करते रहिएगा, आपको एक पैसे का भ्रष्टाचार नहीं मिलेगा, क्योंकि हम एक कट्टर ईमानदार पार्टी है और कट्टर ईमानदार सरकार चलाते हैं। अब समस्या क्या है Manoj Tiwari जी की पार्टी के साथ कि ये बेचारे थोड़े बौखलाए हुए हैं। ये इसलिए बौखलाए हुए हैं क्योंकि पूरे देश भर में arvind kejriwal की लोकप्रियता बढ़ रही है।
एक टीवी चैनल एक सर्वे करती है, वो दिखाती है कि जब पूरे देश भर में पूछा जाता है कि 2024 में कौन सा ऐसा नेता है जो प्रधानमंत्री मोदी जी को चुनौती दे सकता है, तो तिरसठ परसेंट लोग कहते हैं कि arvind kejriwal दे सकता है। तो समस्या इनकी ये है, समस्या इनकी है कि देश भर में लोग arvind kejriwal को पसंद कर रहे हैं। वो देख रहे हैं कि एक तरफ मोदी जी हैं जिनके राज में महंगाई बढ़ रही है, जिनके राज में बेरोजगारी बढ़ रही है, और दूसरी तरफ arvind kejriwal हैं, वो बिजली भी फ्री दे रहे हैं, वो पानी भी फ्री दे रहे हैं, वो महिलाओं को बस यात्रा भी फ्री दे रहे हैं।
जी। ठीक है, लेकिन आतिशी, टेंडर हुआ था कि नहीं हुआ था 21 तारीख को? जी, आज थोड़ा सा आतिशी थोड़ा मुद्दे पे रहते हैं, घोटाले की बात चल रही है, हम लोग उसी बात पे डिबेट करेंगे।
देखिए मेरा तो बहुत बढ़िया, बहुत अच्छा सवाल, नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल।
जी जी
तो आज मैं सबसे पहले मैं Manoj Tiwari जी से ये पूछना चाहूंगी कि वो मुझसे जो सवाल पूछेंगे मैं जरूर उत्तर दूंगी। पहले वो बस एक बात बता दें कि ये कितने का घोटाला हुआ है भारतीय जनता पार्टी के अनुसार, because पिछली बार जब ये घोटाले की बात कर रहे थे ना, एक महीने तक ये आरोप लगाते रहे अलग-अलग एजेंसियों द्वारा। कभी कहते थे डेढ़ लाख करोड़ का घोटाला, कभी कहते थे दस हजार करोड़ का घोटाला, कभी कहते थे ग्यारह सौ करोड़ का घोटाला, कभी कहते थे तीस करोड़ का घोटाला, एक सौ चवालीस करोड़ का घोटाला।
जी
तो Manoj Tiwari जी, आप बस मुझे एक बात बता दें, कितने के घोटाले का आज आप आरोप लगा रहे हैं, ये बात बता दीजिए मुझे। कितने रुपए का घोटाला भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि हुआ, ये बस एक बात बता दीजिए आप।
देखिए आतिशी जी, बहुत अच्छी बात है। हमारा तो मूल प्रश्न एक ही था, अब आप तो पूरे देश में घूम गई कि arvind kejriwal जी कितने लोकप्रिय हैं। अब ये सब तो पता चल ही गया है, उत्तराखंड में भी पता चल गया, उत्तर प्रदेश में भी पता चल गया, छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में और गोवा में, सब में। तो मैं उसमें नहीं जाना चाहता हूँ, वो कभी हम लोग जाएंगे। हम तो आपसे सिर्फ इतना ही पूछे थे कि आपने जब कह दिया कि टेंडर हुआ ही नहीं, तो टेंडर रोका क्यों गया? क्योंकि मेरे पास वो सारे पेपर, हाँ हाँ ठीक है, देखिए, हाँ मैं बता रहा हूं,
नहीं नहीं, मैं बिल्कुल, मैं बिल्कुल जवाब दूंगी। पहले आप बता दीजिए ना कि कितने का भ्रष्टाचार हुआ, फिर हम आपके
आतिशी एक एक करके, आतिशी
मैं बता रहा हूं
सारे सवालों का जवाब देंगे।
एक एक करके, एक एक करके इनका जवाब,
आतिशी जी,
आप बताइए कितने, आप कितना का भ्रष्टाचार हुआ, ये जवाब दे दीजिए, एक जवाब।
इनका जवाब पूरा हो जाएगा, फिर आप बोलिएगा। देखिए दो ही मेहमान है पैनल पर, आतिशी पैनल पे दो ही मेहमान है, चाहे आप बोलेंगे चाहे मनोज जी बोलेंगे, तो एक एक करके बोलेंगे, दोनों की बात दर्शकों को भी समझ में आएगी।
हाँ मैं आप ना, आप अपने टाइम में जितना बोलोगे ना, आतिशी जी, हम क्या करते हैं जब भी आते हैं ना तो मैं आपके सभी प्रवक्ताओं को बोलता हूं, आप बोले, बीच में हम नोट करते रहते हैं, एक ही बार बोलते हैं।
मनोज जी बोलिए आप, ठीक है मनोज जी आप बोलिए।
तो हम देश को IndiaTV पे बताना चाहते हैं कि सत्तासी लाख की बस आ रही थी और उसकी मेंटेनेंस के लिए पैंतीस सौ करोड़ रुपया का उसमें प्रावधान किया गया।
जी मनोज जी।
देखिए, ये सब कोई जानता है, किसी से छुपा नहीं है कि जो डील होती है वो हमेशा से कोई प्रोजेक्ट करने के पहले डील हो जाती है।
हम्म।
जैसे शराब घोटाले में क्या हुआ, शराब घोटाले में स्टिंग भी आ गया। जिस दिन स्टिंग आया उस दिन आतिशी जी या कोई भी प्रवक्ता नहीं आए, मैं बहुत ढूंढ रहा था। तो आपने पूछा कि कितने का घोटाला है, मैंने शराब घोटाले को भी पूरा एक एक लाइन जोड़ा था।
पैंतीस सौ करोड़ का कह रहे हैं आप, तो पैंतीस पैंतीस सौ करोड़ का घोटाला कह रहे हैं आप Tiwari ji.
मैं मैंने मैं, मैं एक let let me complete. आपने जो ये DTC का बस खरीदने का, हाँ बस खरीदने का जो टेंडर हुआ उसमें सत्तासी लाख की बसें आनी थी और 3500 करोड़ रुपया उसके मेंटेनेंस पे जाना था।
जी जी जी, प्लीज प्लीज कंप्लीट।
आतिशी जी, आप भी सोच सकती हैं कि अगर एक हजार बस आनी है सत्तासी लाख की और 3500 करोड़ रुपया उसका मेंटेनेंस दिया जा रहा है तो उसके पीछे कितना बड़ा डील होगा। इसी की तो CBI जांच होने जा रही है।
तो नहीं नहीं, तो आप कह रहे हैं पैंतीस सौ करोड़ का घोटाला है।
अगर किसी व्यक्ति ने
मनोज जी, तिवारी जी, आप कह रहे हैं पैंतीस सौ करोड़ का घोटाला है, क्या कह, नहीं कह रहे हैं?
नहीं, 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 नहीं,
नहीं है पैंतीस सौ करोड़ का घोटाला कि है पैंतीस सौ करोड़ का घोटाला?
नहीं, मैं, मैं 3500 करोड़ नहीं बोल रहा हूं। मैं आपको, आतिशी जी पहले आप उसको सुन लीजिए।
नहीं बोल रहे हैं आप, तो नहीं है पैंतीस सौ करोड़ का घोटाला कि है पैंतीस सौ करोड़ का घोटाला?
आप, आप इतना परेशान हो जा रही हैं, हम, हम तो आपकी बात पूरी सुन करके बोल रहे हैं आतिशी जी।
नहीं, आप बता दीजिए ना तिवारी जी।
सुन, आप सुन लो मुझे, मैं उस डील की बात बता रहा हूं।
<laughs> बताइए बताइए, कितने का घोटाला है, कितने का घोटाला है बता दीजिए।
ठीक है,
हाँ, ये घोटाला देखो, अगर आप ये अटेम्प्ट टू लूट भी होता है ना, मैंने शुरू में आपसे कहा, मैंने शुरू में आपसे कहा,
जी नहीं बताएं, नहीं नहीं तो है, एक सेकंड, तो पैंतीस, एक सेकंड Manoj Tiwari, तिवारी जी, तिवारी जी पैंतीस सौ करोड़ का घोटाला है या पैंतीस सौ करोड़ का घोटाला नहीं है?
देखो अब देखो, दे, देख रहे हैं ना आप कैसे, अरे 3500 करोड़ का घोटाला ही है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, इसमें 3500 करोड़ से भी ज्यादा का हो सकता है, मेरी बात समझिए।
मैं पूछ, मैं पूछ रही हूँ ना, तो आप कह रहे हैं कि नहीं है घोटाला?
हाँ, आप अब आप देखो, आप लोग तो डाइवर्ट करने के मास्टर हो आतिशी जी, इसमें तो आम आदमी पार्टी का कोई जोर नहीं है।
नहीं, मैं थोड़ी सी समझने में दिक्कत आ रही है। मैं तो एक छोटा सा सवाल पूछ रही हूँ तिवारी जी,
नहीं ठीक है,
सत्तासी लाख की बस का
तिवारी जी
ये वो घुम,
3500 करोड़
मैं तो एक छोटा सा
थोड़ा सा घुमाने की, मैं मैं
रुपया।
सवाल पूछ रही हूँ, क्या आप
थोड़ा सा इंटरवीन करूंगा। मनोज जी ठीक है, मनोज जी आप अपनी बात को दो चार बार रिपीट कर चुके हैं।
जी जी,
आतिशी मुझे एक बात बताइए, आतिशी मुझे एक बात बताइए, एक और आरोप लगाया गया बीजेपी की तरफ से कि ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर कैलाश गहलोत को बोर्ड का चेयरमैन कैसे बना दिया गया?
आपके नहीं नहीं एक सेकंड, पर एक चीज, एक चीज मुझे स्पष्ट कर दीजिएगा। आपने मुझे एक सेकंड, आप मुझे बस
आतिशी जी से मेरा दो ही सवाल है।
एक सेकंड मनोज जी, मैं एक सवाल ले लेता हूं
देखिए, एक सेकंड,
हाँ, आतिशी जी
फिर आप, आप पूछ लीजिए।
पहले एक सेकंड,
आतिशी जी,
हमारी बात पूरी नहीं होने दे रही है ना।
मैं बस एक चीज कहना चाहूंगी। देखिए, अगर अगर अगर
इसलिए मैं उनसे सवाल कर रहा हूं। आतिशी जी
ये मेरा
घोटाले का आरोप
ठीक है
दूसरा सवाल यही था
लगा है, विवेक
जी,
कि एक मिनिस्टर चेयरमैन कैसे हो सकता है DTC का, ये बताइए।
जी, अगर घोटाले का आरोप लगा है तो कुछ तो घोटाला हुआ होगा ना।
ठीक है। आ, आतिशी जी, सवाल मनोज जी ये कर रहे हैं, सवाल मनोज जी ये कह रहे हैं, एक मिनिस्टर DTC का चेयरमैन कैसे हो सकता है?
देखिए विवेक जी एक सेकंड, मैं बस एक चीज क्लैरिफाई कर, नहीं मैं एक चीज क्लैरिफाई करना चाहती हूँ।
जी
हाँ देखिए, मैं बस एक चीज क्लैरिफाई करना चाहती हूँ विवेक जी।
जी।
देखिए, Manoj Tiwari ji वरिष्ठ नेता हैं भारतीय जनता पार्टी के, हमारे भी सीनियर हैं, सांसद हैं, बहुत एक गंभीर आरोप लगा रहे हैं, लेकिन मुझे अभी तक उनकी बात से ये स्पष्ट नहीं हुआ है कि वो कह रहे हैं कि साढ़े तीन हजार करोड़ का घोटाला है या साढ़े तीन हजार करोड़ का घोटाला नहीं है, क्योंकि देखिए दोनों चीजें नहीं हो सकती, या तो साढ़े तीन हजार का घोटाला है या साढ़े तीन हजार का घोटाला नहीं है, मतलब दो ही नहीं, वो बताएं ना वो क्या, एक सेकंड विवेक जी, एक सेकंड, नहीं नहीं, पर वो बता, एक सेकंड विवेक जी, आप भारतीय जनता, आप भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता नहीं है, आप भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता,
वो कह रहे हैं साढ़े तीन हजार का बारह साल के लिए बसों की एएमसी थी। मैं आपको बता रहा हूं क्या कह रहे हैं आतिशी, एक सेकंड देखिए, ऐसे समय बर्बाद करने से किसी का कोई फायदा नहीं होगा। सुनिए मेरी बात आतिशी, ऐसे समय देखिए बहुत कीमती समय है टेलीविजन पर, आप सभी जानते हैं। आप दोनों बड़ी पार्टी से आते हैं, बड़े पार्टी के बड़े प्रवक्ता नेता हैं। मेरी, आप मेरी बात सुन लें आतिशी प्लीज।
आतिशी जी, आप आप
मन मनोज एक सेकंड, एक
एक सेकंड
मेरा प्रश्न सुन
सेकंड मनोज
विवेक जी,
लें और मैं आपका
जी एक सेकंड,
आप, आप,
ठीक।
मनोज एक सेकंड, आतिशी एक सेकंड, नहीं नहीं, कोई प्रवक्ता जवाब देंगे, मैं तो आपसे सवाल कर रहा हूं।
आप नहीं है प्रवक्ता विवेक जी भारतीय जनता पार्टी की। भारतीय जनता पार्टी को बताना पड़ेगा, यहाँ पे Manoj Tiwari जी प्रवक्ता हैं भारतीय जनता पार्टी के कि क्या, मैं तो सीधा-सीधा सवाल पूछ रही हूँ ना विवेक जी, एक सेकेंड विवेक जी, पहले विवेक जी एक सेकेंड, पहले इस बात का स्पष्ट जवाब होना चाहिए, ये कोई मैं बहुत घुमा फिरा नहीं रही बात को।
मैं आपको यह कह रहा हूं कि आप बातों को घुमाए ना, आप सीधा सीधा जवाब दीजिए। आप, आप ये बताइए कि एक ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर को DTC बोर्ड का चेयरमैन कैसे बनाया गया?
Manoj Tiwari जी बताएं, क्या 3500 करोड़ का घोटाला हुआ या 3500 करोड़ का घोटाला नहीं हुआ? क्योंकि अगर घोटाला ही नहीं हुआ तो आप और हम चर्चा पे इतना समय क्यों बर्बाद कर रहे हैं?
ठीक है, आप जवाब अगर ध्यान से सुन रही होती तो शायद आपने ये सवाल दोबारा नहीं पूछा होता।
तो Manoj Tiwari जी सबसे पहले बताएं,
मैं मनोज जी से दोबारा कह देता हूं कि आपके सवाल का जवाब दे देंगे। मनोज जी, आप पैंतीस सौ करोड़ का क्यों जिक्र कर रहे थे, एक बार डिटेल से बताइए और अपना दोनों सवाल दोहराइए प्लीज।
आतिशी जी, आप आप हमारी बात को या तो समझ नहीं पा रही हैं, अब लो बोलने भी नहीं दे रहे हो, आप तो सुन लो।
और आप बताइए तिवारी जी कि 3500 करोड़ का घोटाला है या नहीं है?
मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ये पैंतीस सौ करोड़ का ही घोटाला है और घोटाला कितने का है ये जांच हो रही है।
नहीं नहीं प्लीज बताइए, बताइए मनोज जी बताएं। आप नहीं कह रहे हैं,
नहीं, मैं आपसे कह रहा हूं कि इसमें आहा आतिशी जी, let me complete.
आप कह रहे हैं कि नहीं कह रहे हैं? Tiwari जी कुछ तो स्पष्ट कर दीजिए, 3500 करोड़ का घोटाला है कि नहीं है?
आप हाँ, मैं कह रहा हूं सत्तासी सत्तासी लाख की बस आनी है और पैंतीस सौ करोड़ रुपया मेंटेनेंस होगा, इसके पीछे कितना घोटाला हुआ होगा, कितनी बड़ी डील हुई होगी, ये एक जांच का विषय है।
कि नहीं है? हाँ जी,
और दूसरा प्रश्न है, दूसरा प्रश्न है आतिशी, तो मेरी बतिया सुन लो भैया।
तो आप तो
आज दूसरा मेरा सवाल है कि एक मिनिस्टर को DTC चेयर, डीटीसी चेयरमैन कैसे बनाया जा सकता है?
जी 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 मनोज जी,
कभी ऐसा नहीं हुआ, इसके पीछे क्या रणनीति है?
देखिए तिवारी जी, ये तो आप अपनी केंद्र सरकार की जाके सारी कमेटियां देख लेंगे तो मंत्री ही चेयरमैन होते हैं ज्यादातर सरकारी कमेटियों की, तो इसके तो सवाल ही नहीं है, ये तो आप अपनी ही सरकार से पूछ लीजिएगा।
नहीं नहीं, DTC का कभी नहीं कोई मंत्री हुआ।
दूसरी बात, दूसरी बात सुन लीजिए, सुन लीजिए तिवारी जी, आप पहले केंद्र सरकार में जाके देखिए, उनकी सारी कमिटीज, कॉरपोरेशंस, कमीशंस में देखिए, ज्यादातर चेयरमैन आपके मंत्री ही होते हैं, तो इसलिए ये तो कोई सवाल ही नहीं है।
मैं तो सुनूंगा, मैं डिस्टर्ब नहीं करूंगा, बिल्कुल नहीं करूंगा। नहीं नहीं,
दूसरी बात, आप ये कह रहे हैं कि बस की खरीद में घोटाला हुआ, ये आपका सवाल है ना? तो मैं तो यही आपसे कह रही थी, भाई जब टेंडर कंप्लीट ही नहीं हुआ, जब कोई बस खरीदी ही नहीं गई तो घोटाला कैसे हो गया? ये बिल्कुल आपका जादुई गणित है। और क्योंकि आपका ये जादुई गणित है, इसलिए Manoj Tiwari जी आप अभी तक बता नहीं पा रहे हैं कि क्या घोटाला हुआ है या नहीं हुआ है और कितने का घोटाला हुआ है। विवेक जी, इनकी समस्या ये है कि ये परेशान हैं arvind kejriwal की बढ़ती हुई लोकप्रियता से, तो इसलिए इन्हें रोज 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 कुछ मनगढ़ंत आरोप बना के लाने होते हैं।
यही तो पत हाँ। वाह।
जैसा मैंने कहा, सात साल से ये लोग डेढ़ सौ से ज्यादा केस आम आदमी पार्टी की सरकार पर, arvind kejriwal के मंत्रियों पर, arvind kejriwal के विधायकों पे कर चुके हैं। सात साल में एक पैसे का भ्रष्टाचार ये लोग साबित नहीं कर पाए हैं। सीबीआई लगा दी, ईडी लगा दी, दिल्ली
ठीक है
मेरी बात
पुलिस लगा दी, एसीबी लगा दिया, अब तो एलजी साहब को भी लगा दिया।
ठीक है, मैं मैं सवाल पूछ लेता हूं, ठीक है। आप आप ये आप शिगोफा आप ठीक है, एक सेकंड आतिशी, एक सेकंड, ठीक है जी जी।
सात साल में एक पैसे का भ्रष्टाचार नहीं हुआ क्योंकि ये एक कट्टर ईमानदार सरकार है।
आप ये शिगुफा छोड़ रहे हैं या सियासत कर रहे हैं या चुनाव को देखते हुए इस तरह के एलिगेशन लगा जा, लगाए जा रहे हैं Manoj Tiwari जी?
आपके आतिशी की पार्टी के एक मंत्री जेल में हैं, कोर्ट ने भी उनको राहत नहीं दी, इसके बाद भी आप उनको पुरस्कृत करने की बात कर रही हैं, मतलब आप नहीं कर रही हैं, आपके नेता arvind kejriwal जी कर रहे हैं। इसके बाद भी भ्रष्टाचार का हमें सबूत देना पड़ेगा। एक स्टिंग आता है जिसमें स्पष्ट कहा जाता है कि ये लोग डील करके और डील के पहले बोले कि डील के पहले मुझे इतना पैसे कैश में पहुंचा दो। यहां भी उसी डील की जांच होने जा रही है।
वो
ये तो सत्य है कि विजेंद्र गुप्ता की जो त्वरित कार्रवाई से इस डील को रोक दी गई, लेकिन इस डील के पीछे कितना पैसे का डील हुआ, लिया गया, इसी की जांच करने के लिए आज हमारे सीबीआई को इंक्वायरी दी गई है। तो जांच के खिलाफ क्यों इतना खड़े हैं, मैं ये पूछना चाहता हूं। और तीसरी बात हमारी, तीसरी बात,
नहीं नहीं, हम तो स्वागत कर रहे हैं, स्वागत कर रहे हैं हम जांच का मनोज जी, हम तो जांच का स्वागत कर रहे हैं, हम खिलाफ नहीं है, हम तो जांच का स्वागत कर रहे हैं।
हाँ। नहीं, बस बस, तो जांच का स्वागत हो।
मेरा तो सुझाव है एक एक करके मत जांच करिए, सारे के सारे विभाग की आप एक साथ जांच करा दीजिए।
मैं मैं तो भी ये मुझे देखो आतिशी जी, आप मुझे
क्यों आप एक विभाग, फिर दूसरा विभाग, फिर तीसरा, फिर चौथा,
ठीक है, आ,
बोलने नहीं दे रहे हो।
फिर पांचवा, फिर छठा, फिर सातवां,
आतिशी आतिशी एक
आ,
सब विभाग की आप एक साथ जांच करा दीजिए।
एक करके बात, मैंने आपसे रिक्वेस्ट किया, आप दोनों से रिक्वेस्ट करता हूं एक एक करके बात करेंगे।
आज आतिशी सोच के आई है कि हम Manoj Tiwari को बोलने नहीं देंगे।
आपका पूरा
<laughs>
आपका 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 सवाल पूरा कीजिए मनोज।
हाँ देखो, मैं यही कह रहा हूं, मैं आपको यही बात बता रहा था कि ये जो डील, पिछला भी जो शराब घोटाला है जिसमें एक सीबीआई ईडी अपना काम कर रही है, उसमें भी तो जैसे ही सीबीआई इंक्वायरी हुई आप तुरंत से शराब नीति वापस लेके चले गए, लेकिन उसके बाद भी तो डील हुई है।
नहीं नहीं नहीं, प्लीज प्लीज तिवारी जी, आप हमारे सीनियर हैं, प्लीज बोलिए।
स्टिंग आ गया, स्टिंग में बताया गया कैसे ये जो बढ़ाया गया उसका कैश मांग रहे थे मिनिस्टर, हमें कैश पहुंचाना था, कैसे सारी बातें आ गई हैं।
ठीक है, हम्म, सवाल,
लेकिन मेरा इस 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 जो आप बोल रही हैं ना कि इसमें ये सत्य है कि हमारे दिल्ली के एक भारतीय जनता पार्टी के विधायक विजेंद्र गुप्ता के त्वरित सजगता से इसको होने से पहले रुका, लेकिन क्या क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी अपराध नहीं होता है आतिशी जी?
देखिए,
ठीक है, आतिशी ये कह रहे हैं आप कट्टर ईमानदार हैं तो जांच से फिर कैसा ऐतराज है? जांच करा लिया जाए, जांच हो जाने दीजिए, अगर कुछ गलत होगा तो सामने आ जाएगा, अगर पाक साफ है तो दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
नहीं नहीं, मैं तो बिल्कुल बिल्कुल
आतिशी
बिल्कुल विवेक जी, मैं तो कह रही हूँ, मैं तो Manoj Tiwari जी को सुझाव दे रही हूँ एक कि आप क्यों एक डिपार्टमेंट फिर दूसरा फिर तीसरा फिर चौथा कर रहे हैं। ऐसा करिए, एक बारी में arvind kejriwal के सारे विभागों की जांच करा लीजिए और एक एजेंसी से मत कराइए, सारी एजेंसी एक साथ लगा दीजिए, सीबीआई लगा दीजिए, ईडी लगा दीजिए, दिल्ली पुलिस लगा दीजिए, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट लगा दीजिए, आपने जो एजेंसी लगानी है वो लगा दीजिए। मैं आज Manoj Tiwari जी को चैलेंज दे रही हूं कि सात साल तो क्या, सात जन्म में एक पैसे का भ्रष्टाचार वो arvind kejriwal की सरकार में ढूंढ नहीं पाएंगे। लेकिन आज तिवारी जी मुझे एक बात भी बताएं कि अगर उन्हें भ्रष्टाचार की इतनी चिंता है कि अगर एक पैसे का भी भ्रष्टाचार हुआ है तो जांच होनी चाहिए, तो जो हमारे विनय सक्सेना जी एलजी हैं, जब उन पे भ्रष्टाचार के इतने गंभीर आरोप लगे हुए हैं तो उसकी सीबीआई की जांच क्यों नहीं होती है? विनय सक्सेना जी पर जब वो खादी भंडार के चेयरमैन थे तब नोटबंदी में ब्लैक मनी को व्हाइट करने का आरोप है, सीबीआई की जांच क्यों नहीं हो रही है? ईडी की जांच क्यों नहीं हो रही है? अपनी बेटी को कॉन्ट्रैक्ट देने का आरोप है विनय सक्सेना जी पे, उस पे सीबीआई की जांच क्यों नहीं हो रही है?
अब मैं बोलूं?
खादी भंडार द्वारा, खादी ग्रामोद्योग द्वारा खादी के आर्टिजन्स को कैश पेमेंट जो हाईकोर्ट के ऑर्डर के खिलाफ था वो देने का आरोप है, उस पर जांच क्यों नहीं हो रही है?
जी जी
ऐसा कैसे है कि जांच सिर्फ arvind kejriwal के हर नेता पर होती है, लेकिन आपके एलजी साहब जिन पर भ्रष्टाचार के इतने गंभीर आरोप हैं वहां पर सीबीआई जांच करने को
हाँ
ठीक है, मैं मैं जवाब ले लेता
हाँ
तैयार ही नहीं होती।
हूं। जी
इसीलिए तो ऐसा लगता है कि आपको arvind kejriwal से डर लग रहा है,
हाँ,
जी
इसीलिए पीछे पड़े हुए हैं, ऐसा भ्रष्टाचार
आज
नहीं ठीक है, मैं इस पर सवाल लूंगा आपसे आतिशी कि आप हर मामले को सियासी रंग क्यों देना चाहती हैं।
ढूंढ के ला रहे हैं जिसमें एक पैसा भी नहीं खर्च हुआ।
Manoj Tiwari से इस सवाल का जवाब लेता हूं। Manoj Tiwari जी, जो आरोप आतिशी लगा रही है उसका जवाब दें प्लीज।
ये आतिशी जी को अच्छी तरह पता है कि ये आरोप इन लोगों ने तब लगाया है जब इनके ऊपर सीबीआई की इंक्वायरी बैठा दिया एलजी साहब ने। जिस समय एलजी साहब लगे, जिस समय उनके
तो एलजी साहब क्यों भाग रहे हैं जांच से तिवारी जी?
नहीं नहीं, एलजी साहब कोई नहीं भाग रहा है।
करवा लेना जांच। जैसे मैं कह रही हूँ कि हम स्वागत करते हैं, तो एलजी साहब क्यों भाग रहे हैं?
देखिए,
एलजी साहब देखिए, अगर एलजी साहब ईमानदार हैं वो कह दें, वो कह, अच्छा अच्छा सॉरी सॉरी, बोलिए बोलिए तिवारी जी बोलिए।
आप देखिए आतिशी जी ना, ये बहस ठीक नहीं है। आप ये बहस ठीक नहीं है, आपके जैसे व्यक्ति से इस तरह का ठीक नहीं है। अब देखो आगे भी पता चलेगा, आतिशी आ रही है तो मुझे और शौक से आना चाहिए कि आज अच्छी बहस होगी। हम आपके टाइम हम नहीं बोलेंगे, हमारे टाइम आप सुनिए। आपने जो आरोप लगाया, अगर आपको नहीं लगता कोर्ट चले जाइए। आप कोर्ट जाने को बिल्कुल स्वतंत्र हैं। इस देश में न्याय व्यवस्था है, क्यों किसी टीवी का है और किसी,
पर सीबीआई क्यों नहीं जांच करती मनोज जी?
अरे भाई ये करवा, ओहो तो सीबीआई,
सीबीआई क्यों नहीं जांच कर रही? अगर वो, अगर वो ईमानदार हैं तो, तो अगर वो ईमानदार हैं तो वो साफ निकल के आएंगे, पाक साफ निकल के आएंगे। आप आदेश तो दीजिए
ठीक है,
तो आप कोर्ट
मनोज जी,
जवाब जवाब ले
जाइए ना। आप
आप आदेश तो दिलवाइए ना।
लेते हैं आतिशी, जवाब ले लेते हैं
आप देखिए,
अगर भ्रष्टाचार का आरोप है,
आतिशी, जवाब ले लेते हैं, ठीक है, आप जवाब ले लेते हैं एक एक करके प्लीज।
जब जब अरविंद के जब arvind kejriwal के एक मंत्री मनीष सिसोदिया, उन्होंने एक बड़ी शराब घोटाले में लगभग ग्यारह हजार करोड़ रुपए की लूट की है, जब उस पे चीफ सेक्रेटरी बोलते हैं इससे राजस्व को नुकसान हुआ, माननीय एलजी ने कहा कि दूध का दूध शराब का शराब हो जाए, चलो इसकी जांच हो जाए।
हाँ
तो जिस एलजी साहब से दौड़ दौड़ के हाथ मिला रहे थे arvind kejriwal जी, अचानक उनको लगता है अरे ये तो पहले अपनी शराब नीति वापस लो, नहीं बना। अच्छा हमको मनीष सिसोदिया को खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, नहीं बना। विधायकों को खरीदने की कोशिश कर रहे हैं, हमने बोला नंबर बताओ, नहीं है। जब कुछ नहीं आया तो एलजी साहब पे दोष मढ़ेंगे। ये तो स्पष्ट दिख रहा है कि जो आरोप लगा है मनीष सिसोदिया जी पे, arvind kejriwal जी पे, जो लूट का एक बड़ा स्टिंग आकर के सिद्ध भी हो रहा है, तब कह रहे हैं कि आरोप है, फिर ठीक है, अगर आरोप है तो इस देश में कोर्ट है ना, आप कोर्ट क्यों नहीं गए अभी तक? चले जाइए, कल जाइए। इस देश में न्याय व्यवस्था पे विश्वास है ना आपको?
मनोज जी, विवेक जी, मैं बस एक छोटी सी चीज कहना चाहूंगी।
जी,
देखिए, आज ऐसा लग रहा है देश को कि जब arvind kejriwal की सरकार की बात आती है तो भारतीय जनता पार्टी कहती है कि सीबीआई की जांच करो, ईडी की जांच करो, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट की जांच करो।
अब लो, अब जब हम पूछ रहे सवाल, आप कोर्ट क्यों, आप विवेक जी,
सुनिए ना Manoj Tiwari जी, सुन लीजिए।
आतिशी जी, एक इस, इसका जवाब दीजिए ना।
तो हम हर बारी कोई जांच होती है, हमने हर बारी कहा कि हम जांच, मैं बता रही हूं, हम जांच का स्वागत करते हैं, हम जांच का स्वागत करते हैं, हर प्रकार की जांच का स्वागत करते हैं।
अगर आपको लगता है किसी व्यक्ति ने इस देश में कोई भी न्याय से ऊपर नहीं है, कोई भी कानून से ऊपर नहीं, आतिशी जी, नहीं नहीं, आप पहले इसका जवाब दीजिए। आप बार बार एलजी पे जा रही हैं, आपको कोर्ट में जाने का अधिकार है कि नहीं है?
मैं आज Manoj Tiwari जी से पूछना चाहती हूं कि क्या वो सीबीआई को चिट्ठी लिखेंगे?
नहीं, आप अपनी अपनी बेईमानी को बचाने के लिए अगर arvind kejriwal केवल आरोप लगाएंगे तो इस आरोप को न दिल्ली बर्दाश्त करेगी और न तो एजेंसियां बर्दाश्त करेंगी।
आप अपने लेटर हेड पे सीबीआई को चिट्ठी लिख के दीजिए कि एलजी विनय सक्सेना जी पर जांच करो। बताइए आप, मनोज जी आप बताइए, मनोज जी बताइए, आप क्या सीबीआई को चिट्ठी लिखेंगे?
हाँ,
अगर क्या आप सीबीआई को चिट्ठी लिखेंगे कि एलजी विनय सक्सेना पे जांच होनी चाहिए? क्यों पर? क्योंकि उन पर भ्रष्टाचार के गंभीर आरोप लगे हैं और अगर आरोप लगे हैं तो जांच कर कर ही पता चलेगा।
हमारे लिए तो एलजी देवता है, हमारे लिए तो एलजी पहली बार भ्रष्टाचार पे अटैक किए हैं, हमारे लिए तो एलजी लोकल गार्जियन है।
तो आप पर आप पर आप बताइए Manoj Tiwari जी, उन पर इतने गंभीर आरोप लगे हैं फिर भी देवता है, जांच नहीं होनी चाहिए क्या?
हम तो एलजी को इतना धन्यवाद देते हैं, सैल्यूट करते हैं कि आपने पह... देखो आतिशी जी, आप मेरा जवाब सुनो।
इतने गंभीर आरोप के बाद देवता, बताइए जांच नहीं होनी चाहिए क्या तिवारी जी?
हम हाँ जी, मेरे हिसाब से जो दिल्ली को लूट रहा है, अगर उसकी जांच करवाने वाला व्यक्ति संवैधानिक सर्वोच्च पद पे, वो दिल्ली का देवता है,
इतने गंभीर आरोप कि ब्लैक मनी व्हाइट हुआ, अपनी बेटी को कॉन्ट्रैक्ट दिया, करोड़ों रुपए कैश में दिया,
ठीक है, एक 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 करके दोनों
वो लोकल गार्जियन है।
बताइए आप लिख के
आपको डाउट
मेहमानों से निवेदन है, आप लोग एक एक
देंगे कि नहीं देंगे?
है तो आप जाइए कोर्ट, आपको डाउट है ना तो आप जाइए, आपको प्रश्न है आप जाइए, हम क्यों जाए?
करके बात कीजिए, एक एक करके बात कीजिए। हाँ
तो सीबीआई तो आपके पास है Manoj Tiwari जी, सीबीआई तो आपके पास है।
हमारे लिए एलजी विनय कुमार सक्सेना, मैं उनको हजार बार धन्यवाद करूंगा जिनके कारण ये बेईमानों की नस चढ़ी हुई है। मैं बार बार उनको धन्यवाद करूंगा। आतिशी जी, मैंने आपको तो अभी कुछ नहीं बोला, हम तो हम आपको तो कुछ नहीं बोल रहे हैं, हम उसको बोल रहे हैं जिसने भ्रष्टाचार किया। हमने भी चिट्ठी लिखा।
ठीक है, मैं एक सवाल लेना चाह रहा हूं आतिशी आपसे। आतिशी, आप लोग बार बार ऐसा क्यों कहते हैं जब भी कोई किसी तरह का एलिगेशन लगता है, जांच की बात आती है, आप कहते हैं कि arvind kejriwal से डर गई है मोदी सरकार।
नहीं पर विवेक जी, मैं ऑन रिकॉर्ड, विवेक जी on रिकॉर्ड, हाँ जी,
आप लोग बार बार इस रूट पे ले जाने की कोशिश करते हैं, क्या ऐसे किसी भी करप्शन के मामले को राजनीति से जोड़ देना ठीक बात है आतिशी?
देखिए विवेक जी, देखिए विवेक जी, बहुत सिंपल सी बात है। सात साल में जब से दिल्ली में arvind kejriwal की सरकार बनी है तब से डेढ़ सौ से ज्यादा केस भारतीय जनता पार्टी ने अपनी अलग-अलग एजेंसियों से आम आदमी पार्टी के मंत्रियों पे, विधायकों पे, नेताओं पे करे हैं।
जी,
डेढ़ सौ केस में ये एक पैसे का भ्रष्टाचार साबित नहीं कर पाए हैं। अब गुजरात का चुनाव आ रहा है, गुजरात में आम आदमी पार्टी की लोकप्रियता बढ़ रही है, arvind kejriwal की लोकप्रियता बढ़ रही है, तो ये लोग परेशान हैं।
तो गुजरात के चुनाव से DTC बस का क्या लेना देना?
वरना आप देखिए कि सात साल में सारी एजेंसियां होने के बाद, सात साल सारी, सुन लीजिए, सात सा...
गुजरात के चुनाव से DTC बस में अगर कोई अनियमितता हुई है आतिशी जी, तो दोनों का कनेक्शन क्या है, मैं समझना चाह रहा हूं आपसे।
हाँ जी, नहीं नहीं बिल्कुल, एक सेकेंड विवेक जी, विवेक जी मैंने तो आपको सबसे पहले कह दिया जांच करनी है, हम हर जांच का स्वागत करते हैं। सीबीआई से कराइए, ईडी से कराइए, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से कराइए, पुलिस से करवाइए, एलजी से कराइए, एसीबी से कराइए। सात साल तो क्या, सात जन्म में इनको एक पैसे का भ्रष्टाचार नहीं मिलेगा arvind kejriwal की सरकार में।
तो बीजेपी कह रही है आप सत्येंद्र जैन को बाहर क्यों नहीं निकाल पाए अभी तक?
लेकिन मेरा यह सवाल है कि अगर, सुनिए, नहीं सुन लीजिए एक सेकेंड, वहां पे भी कुछ साबित तो करें, साबित तो करें ये वहां पर भी।
बीजेपी ये एलिगेशन लगा रही है, आप कह रहे हैं सात जन्म तक कुछ नहीं होगा, वो कह रहे हैं आप सत्येंद्र जैन को बाहर निकाल लाइए, अगर अगर इतना आपके दावे में दम है तो।
विवेक जी, विवेक जी, सत्येंद्र जैन के खिलाफ भी एक पैसे का भ्रष्टाचार साबित तो करें। रोज कोर्ट में जाके कहते हैं हम अगली बार सबूत लेके आएंगे, हम अगली बार सबूत लेके आएंगे, लेकिन उस मैटर को छोड़िए। मेरा ये सवाल है कि अगर भारतीय जनता पार्टी को लगता है कि भाई कहीं पे भी भ्रष्टाचार का आरोप है,
नहीं, कोर्ट राहत दे सकता था।
जी।
उसकी जांच होनी चाहिए, हम भी सहमत हैं, भ्रष्टाचार का आरोप है तो जांच होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
हमारे पे आरोप है, हम जांच का स्वागत करते हैं। अगर एलजी विनय सक्सेना जी पर केवीआईसी का चेयरमैन होते हुए गंभीर भ्रष्टाचार का आरोप है, तो Manoj Tiwari जी सीबीआई को चिट्ठी क्यों नहीं लिखते हैं कि विनय सक्सेना जी की भी जांच हो, उस जांच का भी स्वागत किया जाए। अगर उन्होंने कोई भ्रष्टाचार नहीं किया तो वो पाक साफ निकलेंगे।
नहीं, उसका जवाब उन्होंने दे दिया, लेकिन आपका पहला सवाल मैं पूछ लेता हूं। ठीक है, उसका जवाब उसका जवाब Manoj Tiwari ने दे दिया कि अगर आपको दिक्कत है तो आप कोर्ट जा सकते हैं।
नहीं, ये बताएं ना, क्यों नहीं देंगे?
लेकिन ये कोई ये इजी एस्केप हुआ Manoj Tiwari जी, आप कह रहे हैं आप कोर्ट चले जाइए।
ये नहीं, पर हमारे पास थोड़ा नहीं, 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 विवेक जी, विवेक जी, विवेक ji, CBI हमारे पास नहीं है, CBI इनके पास है।
मेरा मैं ठीक है, मैं let me let me conduct the debate ma'am please ji, let let me
ये क्यों नहीं करते ये जांच?
आतिशी जी आज बहुत परेशान हैं, आज बोलने नहीं देंगे किसी को।
conduct the debate. Manoj Tiwari ji, ये कार्रवाई सिर्फ और सिर्फ ये आम आदमी पार्टी की बात नहीं है, आप जितने विपक्ष में पार्टियां उनको देख लीजिए, आप सब कहते हैं कि आप एजेंसियों का दुरुपयोग कर रहे हैं। Manoj Tiwari जी,
देखिए विवेक जी, अभी मैं आपके यहाँ आने से पहले राष्ट्रीय जन उद्योग व्यापार संघ संगठन दिल्ली के कार्यक्रम में बैठा था, जहां दिल्ली के सब छोटे-छोटे जो उद्योग वाले लोग हैं वो मिल रहे थे। सब हमसे पूछते हैं हम लोगों का पहले से बिजली ज़्यादा क्यों रेट बढ़ा दिया गया। हमसे जब महिलाएं गली में पूछती हैं कि हमको घर में गंदा पानी क्यों आ रहा है, अभी हम लोग स्कूलों में जाते हैं तो कहीं स्कूल गिरने वाला है, कहीं जर्जर है, कोई रोक दे रहा है, घुसना मत, मीडिया को भी रोका जा रहा है। ये सारे बात जो कह रहा हूं ना, इसका प्रूफ लेके बैठा हूं। और दिल्ली के लोगों को जहां से राहत मिलनी चाहिए वो राहत देने की जगह रोज नया नया घोटाला। जिस कागज को पलटिए एकदम वो पलटू kejriwal जी की एक भ्रष्टाचार की खासियत आ जा रही है। तो मेरा पूछना है कि क्या दिल्ली ने इसीलिए आपको वोट किया था कि आप सीबीसी के गाइडलाइन को धज्जियां उड़ा दें? क्या दिल्ली ने इसलिए आपको चुना कि आप कानून का पालन ही मत करें? इसमें बहुत बड़ा घोटाला है, एक बड़ी डील हुई है जिस पर सीबीआई आगे बढ़ेगी तभी कुछ निकल पाएगा।
कितने की, कितने की डील हुई है मनोज जी?
आज मैं आतिशी जी को इस बात के लिए प्रार्थना करता हूं कि यह भी याद रहे, Atishi ji let me complete, CBI inquiry कैसे होती है?
कितने की डील हुई है तिवारी जी?
सीबीआई इंक्वायरी या तो कोर्ट करता है या तो स्टेट कहती है कि इस पे सीबीआई इंक्वायरी होनी चाहिए। स्टेट के संवैधानिक प्रमुख एलजी हैं, चीफ सेक्रेटरी ने रिपोर्ट दिया कि एक बड़ी डील हुई है DTC में भी, DTC के मंत्री को DTC का चेयरमैन बना दिया गया। इसके बाद माननीय एलजी कहते हैं इसका दूध का दूध पानी का पानी हो जाए।
शराब में कहा दूध का दूध शराब का शराब हो जाए। तो ऐसे में जांच का स्वागत करने की जगह आप एलजी को ही गाली देना शुरू करिए।
नहीं वो तो कह रही है, नहीं वो तो कह रही है वो जांच का स्वागत कर रही हैं, तो आप जांच करा लीजिए।
आप
आप कह रही हैं आप वो सात जन्म जन्म तक आप जांच कर लीजिएगा, आपको कुछ नहीं मिलेगा।
नहीं नहीं, सात जन्म लगेगा नहीं, अभी सात साल में ही इनके कम से कम दस आदमी जेल के अंदर हैं आम आदमी पार्टी के। आप बताइए, आप जितने नाम गिनाऊंगा, क्यों सत्येंद्र जैन अंदर है, इनको एक विधायक को तीन साल की सजा हो चुकी है, एक फर्जी डिग्री मामले में सजा।
<laughs> क्या बताइए, बताइए Manoj Tiwari जी, एक पैसे का भ्रष्टाचार गिना दीजिए जो आपकी किसी एजेंसी ने साबित कर दिया।
अच्छा देखिए,
बताइए Manoj Tiwari जी, अब आप बताइए। हाँ जी, अब आप बताइए, एक पैसे का भ्रष्टाचार कहाँ मिला आपको arvind kejriwal की सरकार में, बताइए आप।
क्यों आप, अरे अभी तो भ्रष्ट,
आज आप इस शो पे बताइए कि कौन से कोर्ट में आपने एक पैसे के भ्रष्टाचार का सबूत रख दिया, आप बताइए।
आप आपके सत्येंद्र जैन को क्यों कोर्ट नहीं दे रहा है राहत? सत्येंद्र जैन को कोर्ट क्यों नहीं छोड़ रहा है?
Manoj Tiwari जी, मैं आपको चैलेंज दे रही हूँ, चैलेंज दे रही हूँ मैं विवेक जी आपके शो पे।
अरे चैलेंज हमको मत दीजिए, आप चैलेंज आप प्रश्न को दीजिए।
बताएं Manoj Tiwari जी, एक पैसे का भ्रष्टाचार का सबूत कहाँ रखा है आपने arvind kejriwal की सरकार के बारे में?
मनोज जी
नहीं है सबूत आपके पास।
देखिए, आप आम आदमी पार्टी के स्वास्थ्य मंत्री, आम आदमी आम आदमी
सात साल में नहीं मिला है, सात जन्म में नहीं मिलेगा आपको। दिखा दीजिए आप,
ठीक है
पार्टी के स्वास्थ्य मंत्री जेल में है, कोर्ट भी राहत नहीं दे रहा है, उनको कितना भी पुरस्कार बांट, कितना भी पुरस्कार बांट लीजिए,
आप सबूत दिखा दीजिए Manoj Tiwari जी, arvind kejriwal की सरकार में एक पैसे के भ्रष्टाचार का सबूत दिखा दीजिए आप, जो आप कोर्ट में साबित कर पाए।
आपने अपने, अरे आपने पंजाब के स्वास्थ्य मंत्री को खुद ही निकाला, लेकिन आप सत्येंद्र जैन को नहीं निकालेंगे।
आप आज तक नहीं कर पाए, सात साल लगा दिया आपने, हर एजेंसी लगा दी आपने। हमने निकाला, हमने निकाला, हमने खुद निकाला, क्योंकि हमें पता था भ्रष्टाचार कर रहे हैं।
हाँ, लेकिन सत्येंद्र जैन को नहीं निकाला।
एक पैसे का भ्रष्टाचार आम आदमी पार्टी arvind kejriwal बर्दाश्त नहीं करती है।
आपके आपके विधायक को तीन साल की सजा हुई है, आपकी हरियाणा की एक नेता है उसको उस, उसको सजा हुई है सात साल की, हमसे कितना कहलवाएंगे?
लेकिन आप एलजी साहब, आप एलजी साहब पर जांच क्यों नहीं बिठाते हैं?
देखिए हम,
आपको पता है आपका एलजी चोर है, आपको पता है आपका एलजी भ्रष्टाचारी है, इसलिए CBI जांच बैठाने से डर रहे हैं आप।
हाँ, एलजी आपकी चोरी पकड़ रहा है इसलिए चोर है, एलजी आपके बेईमानी पकड़ रहे हैं इसलिए चोर है, एलजी आप एलजी के ईमानदारी के कारण आप लोग जो कट्टर भ्रष्टाचारी arvind kejriwal है वो जेल जा रहे हैं तो फिर एलजी चोर है।
डरते क्यों हैं? स्वागत करिए। नहीं, हम तो, हम तो, हम तो स्वागत कर रहे हैं। देखिए, हम जांच का स्वागत कर रहे हैं, आप भी जांच का स्वागत करिए।
अरे भैया, एलजी दिल्ली का भगवान बन के आया, जा करके दिल्ली की गलियों में पूछिए महिलाओं की जो स्थिति हो रही है।
<laughs> हम जांच का स्वागत कर रहे हैं, आप जांच से भाग रहे हैं। <laughs>
आतिशी जी जा करके यमुना जी के किनारे रहने वाले लोगों से पूछिए यमुना जी की जो स्थिति है
हाँ जी, तो जांच करवा लीजिए ना Manoj Tiwari जी, आप Manoj Tiwari
जी
उसकी स्थिति क्या है, जाके पूछिए यहाँ के बच्चे कैसे फेल हो रहे हैं, आठवीं क्लास तक के
जी जांच करवा लीजिए।
ठीक है
जांच
बच्चों को अक्षर
मनोज जी,
से क्यों भाग रहे हैं
ज्ञान नहीं है।
मनोज जी और
एलजी भगवान की
Manoj Tiwari जी?
आतिशी, मेरे पास समय
तरह खड़ा हुए
आप जांच से
की सीमा इतनी है,
हैं और हम एलजी को पूरी दिल्ली की
क्यों भाग रहे हैं?
मेरे पास
जनता
Manoj Tiwari जी
मेरे पास
धन्यवाद दे रही है।
जांच से क्यों भाग रहे हैं आप?
मेरे पास लिमिटेड टाइम है। आप दोनों के बीच की ये बहस दिलचस्प थी, मैं कोशिश करता हूं आगे भी जारी रहे, लेकिन वक्त की सीमा है मेरे पास।
Manoj Tiwari जी जांच से क्यों भाग रहे हैं?
आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। ये तथाकथित बस वाला घोटाला इस वक्त आम आदमी पार्टी और बीजेपी के बीच सियासत की एक बड़ी वजह बनती दिख रही है और यह मामला भी तूल पकड़ता नजर आ रहा है, जिसमें दिल्ली की सियासत और आगे जाती दिख रही है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।